हाय, Puspa's Kitchen में आप सबका स्वागत है। मैं 500 सौ पानी बिठाई हूँ, बट गर्म हो गया पानी। अब उसमें हाफ़ चम्मच नमक 100 ग्राम सोया बड़ी देके इसको 10 मिनट के लिए ढक के साइड में रख दूँगी। उसके बाद इसका पानी को निचोड़ लूँगी। निचोड़ के अब इसको दरदरा पीसना है। पीस लूँगी इसको। पीसने के बाद अब एक बाटी में इसको ट्रांसफ़र कर लूँगी। देखिए कितना दरदरा है ना। आज मैं आप लोगों के लिए सोया का नाश्ता की रेसिपी लाई हूँ, बस सोया का कटलेट का रेसिपी लाई हूँ। एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट दूँगी, हाफ़ चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर दूँगी, हाफ़ चम्मच हल्दी पाउडर, हाफ़ चम्मच गरम मसाला पाउडर, नमक स्वाद अनुसार पाँच हरी मिर्च को बारीक चॉपिंग करके दूँगी, बहुत सारा हरा धनिया दूँगी और इसमें 100 ग्राम प्याज को बारीक चॉपिंग करके दूँगी। देने के बाद अब इसमें चार आलू मीडियम साइज़ का अढ़ाई सौ ग्राम आलू को उबाल के इसको छील के कद्दूकस करके दूँगी इसमें। देखिए आप सामग्री को अच्छे से मिक्स करूँगी। मिक्स करके अब इसमें मैं देखिए अच्छे से मिक्स कर लेना है। मिक्स करके अब इसमें मैं दो चम्मच बेसन दे दूँगी। बेसन देके और अच्छे से मिक्स कर लूँगी। और इस कबाब जो लोग नॉनवेज खाते हैं ना, नॉनवेज नहीं खाते हैं, वेज खाते हैं, उन लोग के लिए बहुत हेल्दी और टेस्टी भी है। देखिए अब मैं जैसे आटे के लोहिया लेते हैं ना, वैसे लोहिया लेके हाथ में पहले ऑयल लगा लीजिए, तब हाथ में नहीं चिपकेगा। देखिए आप जैसा भी शेप चाहे दे सकते हो। मैं इसे लंबाई में शेप दे रही हूँ और गोल गोल भी आप कर सकते हो। मैं गोल गोल भी करूँगी। देखिए ऐसे शेप बना लूँगी। कितना अच्छा अरे हेल्दी नाश्ता भी है और ज़्यादा मेहनत भी नहीं, घर की सामग्री से ही बन जाता है। देखिए ऐसे सबको मैं बना लूँगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, मेरे चैनल में नए हो तो सब्सक्राइब करना ना भूले। देखिए सबको तैयार कर ली हूँ। अब मैं एक बाटी में मैं चार चम्मच कॉर्नफ्लावर घोलूँगी, इसमें दो चुटकी नमक दे दूँगी। देखिए थोड़ा थोड़ा पानी दे के घोल बना लूँगी। आप चाहे तो यहाँ मैदा भी इस्तेमाल कर सकते हो, मैदा भी इस्तेमाल किया जा सकता है। देखिए अब घोल को अच्छे से मिक्स करना है। इसको घोल में कोई लम्स नहीं बनना चाहिए, ऐसे इसको अच्छे से घोल लीजिए। कितना आसानी से हो गया है। अब इस घोल को मैं साइड में रखूँगी और एक डो को ऐसे इसमें डुबो दूँगी घोल में। इसे डुबो लेना है, डुबो के अब ब्रेड कम में दे दीजिए। दे के ब्रेड कम का कोट कर, कोटिंग कर लीजिए इसमें। देखिए कितने आसानी से तैयार हो गया है। ऐसे ही मैं सबको तैयार कर लूँगी और अच्छे से इसको ब्रेड कम से कोट कर लीजिए। करने के बाद अब इसमें ऐसे ही कोटिंग करते रहिए।
सबको कोट हो गया है। अब मैं तलने के तरफ़ जाऊँगी। ऑयल अच्छे से गर्म हो गया है। मीडियम फ्लेम में गैस को कर दीजिए, करके अब इसको तलने के लिए ऑयल में दे दीजिए। तो रिफाइन ऑयल में तल लेना है और इसको दोनों साइड से सुनहरा होने तक आपको पकाना है। उलट पुलट करके दोनों साइड से सुनहरा होने तक इसको पका लीजिए। आप चाहे तो इसको मियोनीस के साथ खाइए, टोमेटो सॉस के साथ चाहे खाइए और हरा धनिया के साथ भी आप इंजॉय कर सकते हो। देखिए कितना अच्छा दिख रहा है ना। अब मैं ऑयल को से जितना हो सके ऑयल को दबाते हुए ऑयल को निकाल लेना है। ऑयल को अलग कर लीजिए। करने के बाद इसको अब टिश्यू के ऊपर निकालिए और जो एक्स्ट्रा ऑयल रहेगा वो टिश्यू में रह जाएगा। देखिए आप कढ़ाई में जो ऑयल है ना, उसमें मैं चार हरी मिर्च को फ्राई कर लूँगी। इसमें हरी मिर्च फ्राई बहुत अच्छा लगता है खाने में। हरी मिर्च दे के ज़रा सी दूर खड़े हो जाइए, नहीं तो हरी मिर्च कभी कभी फूटता है, उससे हाथ जल सकता है, चेहरा जल सकता है। देखिए कितना अच्छा बना है। देख पा रहे हो आप? मैं हरी चटनी और मेयोनीज के साथ खा रही हूँ। Thank you.